पॉली का प्रश्न है, when it's important to set an intention for tarot reading. ये इंटेंशन वाला प्रश्न अच्छा है पॉली का कि क्या इंटेंशन रखनी चाहिए और कब रखनी चाहिए जब हम रीडिंग कर रहे हैं। जब भी हम TarotReading करते हैं, इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा ये है कि हमारी इंटेंशन जो है दूसरे व्यक्ति का को हेल्प करने की होनी चाहिए। इसलिए मैं बार-बार एक चीज़ बोलता हूँ कि मनी इज़ इम्पोर्टेंट, कि आप जो है मनी चाहते हो जब आप रीडिंग करो, लेकिन money should be kept secondary, first should be there that कि आप अपने आप का जो है एक इंटेंशन बड़ा क्लियर हो आपका कि आप दूसरे को जो है आप हेल्प करना चाहते हो, आप दूसरे को गाइड करना चाहते हो। और जब गाइड करने की बात आती है, गाइड कैसे करोगे? गाइड कुछ ऐसे करोगे जैसे, जैसे माँ अपने बच्चे को गाइड करती है, जैसे एक दोस्त जो है एक अपने दूसरे दोस्त को जो है गाइड करता है। एक मिनट होल्ड करिए। हाँ जी, तो आप जब किसी को जो है एक इस तरह से जब आप guidance दोगे जैसे वो आपका अपना है, तो आप उसको वो सलाह देने से पहले दस बार सोचोगे, क्योंकि आप किसी को भी जो है, क्योंकि सलाह देना बहुत आसान है, लेकिन जिसको सलाह दोगे अगर आपके लिए वो सिर्फ एक अजनबी है तो उसको आप कुछ भी सलाह दे सकते हो, उसको आप कुछ भी जो है एक्स वाई जी जो है आप उसको बात बोल सकते हो, क्योंकि आप, क्योंकि आपका जो है एक तरह से एक डिस्टेंस है उस व्यक्ति के साथ। लेकिन अगर आपका उसके साथ जो है एक, एक कनेक्शन जो है क्रिएट होता है, जब आप इस, इसको इस तरह समझते हो कि ये व्यक्ति जो है मुझसे जुड़ा हुआ है, तो फिर उसको फिर आप कुछ भी सजेस्ट करने से पहले आप बहुत बार अच्छे से सोचोगे। आपके अंदर जो है एक एम्पैथी होगी कि आप दूसरे के बारे में सोचोगे कि दूसरे को कि यही सजेशन जो है क्या मैं अपने बच्चे को दूंगा, क्या यही सजेशन जो है मैं अपने परिवार के सदस्य को दूंगा। तो इंटेंशन वहाँ पे यही होती है कि मुझे उस व्यक्ति को इस तरह से गाइड करना है जैसे वो मेरा अपना है। तो वहाँ पे फिर जो है बात पैसे की बात जो है वहाँ पे सेकेंडरी हो जाती है। तो सबसे पहली इंटेंशन वहाँ पे यही हो जाती है कि that I want to help the other, कि I want to take care of the other, कि वहाँ पे जो है हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी कहीं ना कहीं आ जाती है दूसरे के प्रति कि दूसरे को जो है हम जो अपनी तरफ से बेस्ट कर सकते हैं, जो बेस्ट दे सकते हैं, उसकी बात करेंगे। और जीवन में भी यही है कि सिर्फ बात TarotReading की नहीं है, बात जीवन की भी है कि जीवन में हर व्यक्ति के प्रति अपने आसपास वो एक इंटेंशन जो है क्रिएट हो जाए, फिर वही इंटेंशन जो है फिर वो टैरो, फिर जब आप रीडिंग करोगे किसी की तो फिर वो रीडिंग्स में भी आएगी कि दूसरा व्यक्ति जब हमसे जुड़े तो आपके प्रेम को महसूस कर सके, आपको आपके साथ जो है एक, एक कनेक्शन जो है उसको महसूस हो, और फिर बड़ा नेचुरली जो है उस व्यक्ति के भीतर जो है आपके प्रति एक ट्रस्ट आता है, और उस ट्रस्ट के कारण जो है फिर जो भी आप उसको बोलोगे वो दूसरे को बहुत मैटर करता है, उसके गहरे में जाता है। इसलिए एक ही इंटेंशन रखनी है और वो हर वक्त रखनी है कि how I can help the other, ठीक है।